नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं अच्छे होंगे। मेरा नाम है सनोज कुमार, Umang Study में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अभी हम लोग प्रेजेंट हैं धनबाद डिस्ट्रिक्ट के स्टील गेट के एरिया में और RRB NTPC का CBT 2 का जब से एग्जामिनेशन स्टार्ट हुआ है हम लोग पल पल का ग्राउंड रिपोर्टिंग आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो इसी सिलसिले में धनबाद का जो एग्जामिनेशन सेंटर है TCS I one digital zone Dhanbad Jharkhand, लगातार स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम हो रही है और लगातार हम लोग स्टूडेंट्स की जो प्रॉब्लम है उसको लोगों के सामने प्रेजेंट कर रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दूर दूर तक कहीं भी होने का नाम नहीं ले रही है। अभी हमारे सामने कुछ स्टूडेंट्स हैं जो कि 12, 13, 14 के बाद जो नए स्टूडेंट आए थे 15, 16, 17 के लिए, तो ये लोग 15 का भी एग्जामिनेशन दे चुके हैं और 16 का भी एग्जामिनेशन दे चुके हैं। इतनी ज़्यादा गंभीर समस्याएं इन लोगों को हुई है और कहीं ना कहीं इन लोगों का बहुत ही ज़्यादा गंभीर आरोप है एग्जामिनेशन सेंटर वालों के ऊपर, और कहीं ना कहीं एग्जामिनेशन सेंटर वालों को इन गंभीर आरोपों के ऊपर विचार करना होगा और इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढने का प्रयास करना ही होगा। क्योंकि कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में Group D का भी एग्जामिनेशन है, यदि अगर इन प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं निकाला जाता है तो जितने भी स्टूडेंट्स का एग्जामिनेशन धनबाद जैसे सेंटर में पड़ेगा उन स्टूडेंट्स की इफिशियंसी पे डेफिनेटली फर्क पड़ेगी। तो बताइए किन समस्याओं का सामना करना पड़ा आज आपको धनबाद जैसे सेंटर में?
सर गर्मी का बहुत ज़्यादा दिक्कत, फैन बहुत दूर दूर तक बनाया हुआ है, दूर दूर का सिस्टम वहाँ से लगाया हुआ है।
हम्म
टेबल फैन भी है तो अपना खाली इन्विजिलेटर के सामने अपना टेबल फैन यूज करते हैं, बीच में नहीं।
हम्म
अब बोलने पे भी कुछ बाहर अंदर बाहर से ज़्यादा बहुत ज़्यादा गर्मी है, अंदर में ही है, तो वहाँ पर दिक्कत हो रहा है।
हम्म
एंट्री के टाइम में भी कल बारिश हुआ तो कल तो ठीक था, लेकिन आज तो उतना मौसम तो बहुत ख़राब हालत का हो गया था।
तो आप बता रहे थे कि किसी स्टूडेंट का जो पर्ची वाला प्रॉब्लम हुआ था, जो कि हाफ पोर्शन सेंटर वाले रखते हैं और हाफ पोर्शन लौटा दिया जाता है, वो मामला क्या था विस्तार पूर्वक बताइए थोड़ा।
हाँ वो तो कल हाँ कल फर्स्ट शिफ्ट हाँ कल फर्स्ट शिफ्ट का कल फिर कल फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हुआ तो उसमें लेवल लैब टू और लैब थ्री का एग्ज़ाम था, तो उस एग्ज़ाम सबमिट हो गई तो एग्ज़ाम के बाद छोड़ छोड़ नहीं रहे थे।
हम्म
तो हम लोग पूछे क्यों नहीं छोड़ रहे हैं, तो बोलने कि इसे किसी का एडमिट कार्ड का हार्ड कॉपी कमीशन कॉपी नहीं जमा हुआ है, तो नहीं किसी को नहीं छोड़ेंगे।
हम्म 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 हम्म
तो उसमें आधा घंटा वेट कराएं, सभी को मॉनिटर वॉनिटर देखे झाड़ उड़ का कहीं किसी को नहीं मिला।
हम्म
तो बाद में उन लोग ही अपने खोजे तो बोला किसी को नहीं। उसके बाद फिर वहाँ पे नहीं मिला तो कैंडिडेट को पूरा सर्च किए तो कैंडिडेट एक कैंडिडेट का मिला, राजेश कुमार शायद नाम था, तो उसको फिर दूसरा प्रिंट अब कैसे किए उन लोग, तो फिर आधा घंटा के बाद हम लोग को बाहर निकाले।
हम्म हम्म
पता नहीं अब इन्विजिलेटर इसमें तो सबसे बड़ा इन्विजिलेटर ही दोषी है, कि बीस कैंडिडेट से ज़्यादा को तो कवर नहीं कर रहा है, और बीस कैंडिडेट को ही कवर नहीं करता इन्विजिलेटर में इसमें क्या सिस्टम है, तो सेंटर मैनेजर ही इस पर ध्यान दे सकते हैं।
हम्म
हम तो बोलेंगे ऐसा इन्विजिलेटर पर खुद ध्यान देना चाहिए सीनियर अफसर को, अगला बार से ऐसा किसी को दिक्कत ना हो, आगे जाना हो तो।
हम्म हम्म ठीक है। तो आप मुझे ये बताइए कि इससे पहले आप कहाँ कहाँ एग्जामिनेशन दिए हैं, उसके मुकाबले यहाँ का सेंटर आपको कैसा लगा?
देखिए सर, मैंने इससे पहले पटना, कोलकाता, इंदौर वगैरह बहुत सारे टीसीएस के आईओएन डिजिटल जोन में सेंटर एग्ज़ाम दिया है, लेकिन हमें लगता है कि सबसे पहला यह सेंटर मैंने देखा जिसमें एसी नहीं लगा हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
पंखे के सहारे काम चलाया जा रहा है। दूसरी बात, इसका जो छत है शायद शेड का बना हो, उसी कारण से गर्मी थोड़ा ज़्यादा लगती है।
शेड का बना हुआ है। हम्म
बाहर में बच्चों के खड़े होने के लिए शेड वगैरह का व्यवस्था नहीं है। जैसा कि कल सुबह में फर्स्ट शिफ्ट में बारिश हो रही थी और एंट्री का समय भी शुरू हो चुका था, लगभग पंद्रह बीस मिनट बीत भी चुके थे, लेकिन बाहर में सेट ना होने के कारण छात्र थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे थे क्योंकि हाथ में एडमिट कार्ड भी था, भीगने का डर था और अगल बगल कोई साइबर कैफ़े रहता नहीं है, उससे दिक्कत भी हो सकती है।
हम्म हम्म। एडमिट कार्ड रहता है, गलने का डर रहता है। हम्म।
इस इस सब चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए जिससे छात्र को कोई परेशानी ना हो और सेंटर की अहमियत भी बनी रहे।
हम्म। हम्म।
बस।
क्यों कहीं ना कहीं स्टूडेंट जो होते हैं वो दूसरे शहर से आते हैं, ऐसा नहीं होता है कि नए शहर में तुरंत से सब कुछ कर लिया जाए। एक तरफ स्टूडेंट के एडमिट कार्ड में प्रॉब्लम होता है तो तुरंत उसे कह दिया था ये एडमिट कार्ड आपका नहीं चलेगा, आप नया एडमिट कार्ड लाइए। लेकिन जब स्टूडेंट बारिश में भींग करके जाएंगे तो आखिर वो कैसे अपना एडमिट कार्ड सुरक्षित लेकर के जाएंगे?
हम भीग गए थे तो दूसरा एडमिट कार्ड लाए थे। हम बारिश में टेम्पू से उतरे तो बारिश में भीग गए पूरा एडमिट कार्ड।
हम्म।
तो वहाँ पे एक आगे वाला साइबर का था, वो भी दस रुपया का एडमिट कार्ड, हम चूँकि डाउनलोड मोबाइल में रखे हुए थे, फिर भी बोला कि नहीं चालीस रुपया लगेगा ही।
केवल एडमिट कार्ड का?
हाँ, एडमिट कार्ड का प्रिंट देने का, कलर प्रिंट ही दिया लेकिन चालीस रुपया लिया।
हम्म हम्म।
और मेरे पास ऑलरेडी था, उसी को दिया, फिर भी दिक्कत। अब वहाँ पे था तो फिर बारिश हुआ बहुत देर के बाद हम गए हैं, आठ दस में शायद हम एंट्री लिए हैं।
हम्म
आज तो सुबह, आज तो सबसे पहला हम ही एंट्री किए थे।
हम्म।
कल के देखे कल छके हुए थे, तो आज बस परेशानी होता।
हम्म। दूध का जला छाछ को भी फूक फूक कर पीता है।
हाँ हाँ
कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों के प्रति आरआरबी को भी ध्यान देने की आवश्यकता है कि आरआरबी स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन दे सारे के सारे एग्जामिनेशन सेंटर को कि जो भी प्रॉपर गाइडलाइंस है, जो भी बेसिक रिक्वायरमेंट है वो कम से कम पूरा किया जाए और स्टूडेंट को कम से कम बेसिक फैसिलिटीज में किसी प्रकार का कोई दिक्कत ना हो।
हाँ रेलवे हाँ। हाँ, बेसिक फैसिलिटी में कोई दिक्कत ना हो, आने जाने में कोई दिक्कत ना हो, वहाँ पे पहुँचने के बाद कोई दिक्कत नहीं हो सेंटर पे पहुँचने के बाद।
हम्म हम्म।
और गर्मी का भी ज़्यादा, पटना में भी ऐसा सेंटर देखें, पटना में तो हमेशा हम पीएन मॉल के पास टीसीएस का सेंटर है वहाँ तो, लेकिन यहाँ एसी पहली बार सुन रहे हैं कि सिस्टम के लिए एसी नहीं है।
हम्म
कैसे सिस्टम स्लो चल रहा है हल्का, लेकिन हम लोग उतना गौर नहीं कर रहे हैं कि सिस्टम का स्लो चल रहा है।
हम्म।
माउस पे भी लेकिन सब कुछ सही हाँ।
पंखा भी प्रॉपर ढंग से वहाँ नहीं है। जनरेटर है लेकिन उसका भी प्रयोग नहीं किया जा रहा है। बार बार लाइन कट रहा है, आ रहा है।
हम्म।
हो सकता है डेढ़ दो घंटा जनरेटर भी तो चला दिया जा सकता है,
आधा तो पंखा आवाज़
हम्म।
लेकिन वो जनरेटर नहीं चलाया जा रहा है।
करता है, बंद करता है आवाज़, उसका डिस्टर्बेंस देखते हैं।
तो लाइन कटता है तो आप लोग का सिस्टम भी ऑफ होता है?
नहीं, सिस्टम ऑफ, लेकिन सर अंधेरा तो हो जाता है ना।
अच्छा, अंधेरा हो जाता है।
साढ़े चार बजे के बाद छः बजे तक अंधेरा तो हो जाता है,
है फैन
हम्म हम्म।
लेकिन जनरेटर अगर डेढ़ घंटा चला दिया जाए तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है।
आप प्लस
जनरेटर रखा रहता है।
डिस्ट्रैक्शन हो जाता है, लाइट में फैन में डिस्ट्रैक्शन, दोनों में डिस्ट्रैक्शन आवाज़ आता
वो आप प्लस कहीं ना कहीं वो माइंड के ऊपर भी अलग एक मतलब कि प्रेशर डालता है लाइन कट जाने के बाद। मान लीजिए कोई क्वेश्चन को आप सॉल्व कर रहे हैं, अचानक से ही लाइन लाइन कट गया, उसका कहीं ना कहीं इफेक्ट जो है कि डायरेक्टली आपके उस क्वेश्चन के ऊपर दिखता है, तो ध्यान भटक।
ध्यान भटक जाता है सर।
आप मुझे ये बताइए कि सेंटर पे जो भी स्टूडेंट्स प्रॉब्लम बता रहे हैं, तो क्या इन प्रॉब्लम्स के कारण आपकी इफिशियंसी पे भी कुछ फ़र्क पड़ रहा है, या फिर आपको लग रहा है कि नहीं मेरा इफिशियंसी सुविधाएं मिली तो भी वही था, नहीं तो तो भी वही था, इससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है?
नहीं, उससे तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, लेकिन ध्यान थोड़ा सा तो डिस्टर्ब हो ही रहा है, लेकिन हम लोगों का ध्यान सीधे मॉनिटर पर रहता है तो बाकी हम लोग कवर कर लेते हैं। लेकिन डिस्टर्ब होना ये लाजमी है, आठ से दस बार डेढ़ घंटे में लाइन कटना और डायरेक्ट जी सर, आठ से दस बार।
आठ से दस बार।
आठ से दस बार मतलब अंधेरा हो जाना फिर लाइट आना।
है। लाइट ऑफ होना, फैन आवाज़ करना, चालू होना, दोनों चीज़।
ये ये एक बहुत ही ये एक बहुत ही बहुत मतलब बहुत बड़ी समस्या है। डेढ़ घंटे के लिए बिल्कुल डीजी चलाया जा सकता है, क्योंकि एग्जामिनेशन का कहीं से भी ये मतलब बिल्कुल भी नहीं होता है कि केवल और केवल आपका सिस्टम चले। एग्जामिनेशन का मतलब होता है कि आपके आसपास के जो भी लाइट्स हैं, जो भी पंखे हैं, जो भी आपका सिस्टम है, डेढ़ घंटा तक किसी भी प्रकार का किसी भी कोई फ्लक्चुएशन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। क्योंकि आज कुछ स्टूडेंट्स एडमिट कार्ड दिखा रहे थे, उन स्टूडेंट्स का कहना था कि एग्जामिनेशन के बीच में जो स्टूडेंट्स का फिंगर लिया जाता है तो एडमिट कार्ड के इंस्ट्रक्शंस के पीछे ये बात स्पष्ट लिखा हुआ है कि ये एग्जामिनेशन का एक पार्ट है, फिंगरप्रिंट आपका लिया जाना। तो जब वो एग्जामिनेशन का पार्ट हो सकता है तो स्टूडेंट का लाइन नहीं कटना और स्टूडेंट के लिए प्रॉपर डेढ़ घंटा फैन चलना, ये भी एग्जामिनेशन का ही एक पार्ट है और ये विद्यार्थियों का अधिकार है और इसके लिए हम लोग आवाज़ उठाएंगे और विद्यार्थियों को ये हक टीसीएस को देना पड़ेगा। इसके अलावा भी किसी सेंटर पे प्रॉब्लम हो रही होगी तो सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट। और कुछ स्टूडेंट हमें बता रहे थे कि आ, कई जगह पे, पता नहीं यहाँ पे आप लोग को ये प्रॉब्लम हो रही है नहीं हो रही है, कई स्टूडेंट्स का जो माउस है वो प्रॉपर ढंग से काम नहीं कर रहा है वगैरह वगैरह जो प्रॉब्लम हो रहा है। हम्म।
माउस थोड़ा ज़्यादा फास्ट काम करता है,
अच्छा,
कभी दम स्लो करता है ना तो कभी दम लगा
है ना, नॉर्मल टाइप से नहीं काम करता है।
हम्म, मतलब जानबूझ करके उसके स्पीड को फास्ट इसलिए कर दिया गया होगा ताकि सिस्टम स्लो हो तो वो मेकअप हो जाए, और जबकि यहाँ पे तो चीज़ें गड़बड़ हो जा रहा है।
तीन चार क्वेश्चन पार हो जाता है एक बार दम।
आ, आज हम भी दो तीन क्वेश्चन नहीं देख पाए। ये लोग बताएं कि रजिया सुल्तान वाला आज भी क्वेश्चन आया था, लेकिन हम उसको नहीं देख पाए, पता नहीं कैसे क्लिक हो गया।
बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस तक <laughs> कल भी था, आज भी था।
आज हम नहीं देख पाए इस इस क्वेश्चन को।
इसलिए आपको लग रहा होगा ये लोग क्या बता रहा है, नहीं।
हाँ,
नहीं,
<laughs>
तो हमको लगा कि लोग।
अंधेरा होने के कारण ये हुआ था कि सिंप्लीफिकेशन का हम सॉल्व कर रहे थे, उसमें मतलब तीन तीन पॉइंट के बाद डिजिट में लंबा लंबा डिजिट का क्वेश्चन होता है और अंधेरा आ गया और कैलकुलेट कर रहे हैं, अब बस ध्यान भटक गया, पता ही नहीं चला कि कौन सा पॉइंट हम ऐड किए हैं और कौन सा पॉइंट छोड़ दिए हैं।
हाँ, हम्म हम्म,
फिर उसको दोबारा हमको जाना पड़ा।
बिल्कुल
दस सेकेंड का ही अगर आठ बार कटा, दस सेकेंड का ही अगर अंतर हुआ तो मेरा डेढ़ मिनट तो चला गया। वो डेढ़ मिनट का तो कुछ है, डेढ़ मिनट में हम जीके का कम से कम पाँच क्वेश्चन चार क्वेश्चन देख सकते हैं, मैथ का एक क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो ये बहुत बड़ी दिक्कत है अंदर में, अंदर में लाइट का कटना और अंधेरा होना, ये करना। गर्मी तो फिर भी बर्दाश्त कर लेंगे, हाँ, जब कंप्यूटर जाता है, लेकिन जो अंधेरा होता है और लाइट आता है, इसका तो कोई ये विकल्प देखना पड़ेगा ना, ये करना पड़ेगा।
बर्दाश्त कर लेगा, लेकिन लाइट का क्या करे आदमी। और कई सारे स्टूडेंट्स हम लोगों ने पहले भी वीडियो बनाया था तो कमेंट कर रहे थे कि विद्यार्थियों को क्या एसी चाहिए एग्जामिनेशन हॉल में, तो आप ही बताइए कि एसी नहीं चाहिए तो लाइट्स का क्या अल्टरनेटिव हो सकता है? क्या एक घंटे में दस बार लाइन कटना ये कहाँ से सही हो सकता है? और किन्हीं को कुछ कहना है?
और एक और, एक और कल मेरा लेवल फाइव का एग्ज़ाम था, तो जो जनरेटर लगा हुआ है उसके जस्ट मतलब गेट बंद था, दो सौ चार सीट मेरा अलॉट हुआ था, सिंगल एक लाइन में मेरा था।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
और क्या हुआ कि जब सारा ये प्रोसेस हो गया तो गेट को खोल दिया गया और लाइट कटा, जनरेटर चालू हुआ, इतना साउंड वो एकदम आ रहा था कि उसका डिस्टर्बेंस अलग हो रहा था।
हम्म,
मतलब साइलेंट जनरेटर का मतलब कि आना नहीं चाहिए, यानी तो आप उसको उस एरिया से दूर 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 लगाइए उसको।
उसे स्टूडेंट के एरिया से दूर लगाइए, क्योंकि आखिर एक स्टूडेंट को ही डिस्टर्बेंस हो रहा है तो वो स्टूडेंट तो कोई भी शिकार हो सकता है उसका,
हम्म। आ, आ, नहीं तो सीट आपका खाली है तो कहीं और अलॉट करिए उसको।
कहीं और अलर्ट करिए।
तो ये चीज़ भी कल दिक्कत हुआ था।
और आज आज का आज आज का ही बात है सर, एक बच्चे ने बोला कि फ़ैन जैसे कि बंद हो गया तो गर्मी लग रही है, तो सेंटर के द्वारा कर्मचारियों द्वारा कहा जाता है कि इतनी गर्मी लग रही है तो कैसे मतलब क्या करोगे, कोऑपरेटिव नहीं है, एग्ज़ाम देने क्यों आए हो, बाहर निकल जाइए।
आज आज वो लाइट का प्रॉब्लम हुआ। हाँ, इन्विजिलेटर कोऑपरेटिव नहीं है, वो बोलते हैं कि एग्ज़ाम नहीं देना है तो निकल जाओ, गर्मी लग रहा है तो।
अच्छा।
तो एक स्टूडेंट्स के साथ इस तरह से बात नहीं करना चाहिए।
फिर जब आठ दस लड़के खड़े हुए तब जाके वो जो इन्विजिलेटर है उनको और इन्विजिलेटर आके उनको शांत कराए, उनको अलग ले गए, तब जाके माहौल।
हम्म। जब मामला बिगड़ता देखे तब वो लोग जैसे कि लाइन पे आए, नहीं तो कहीं ना कहीं वो स्टूडेंट इकलौता होता तो उसको दबा दिया जाता।
हाँ बा, हाँ बाद में वो एक हाँ। हाँ हाँ अगर एक अगर स्टूडेंट नहीं खड़ा होता वहाँ पे तो फिर उसको डांट दबा के उसको बैठा दिया जाता।
हम्म। बैठा दिया था। ये चीज़ बहुत ही सही कहा, जब भी आपको कहीं भी कुछ भी गलत लिखे तो हमेशा गलत के खिलाफ आवाज़ उठाइए। मैं समझ सकता हूँ कि आप लोगों की अपनी मजबूरियाँ हैं, सभी स्टूडेंट्स के डेढ़ घंटा में परीक्षा देना होता है, सभी स्टूडेंट एक दूसरे के कॉम्पिटिटर होते हैं, लेकिन ये स्टूडेंट्स का इतिहास रहा है कि कभी भी स्टूडेंट को प्रॉब्लम हुआ है तो हमेशा स्टूडेंट ही स्टूडेंट के लिए खड़े हुए हैं, स्टूडेंट के लिए कोई और खड़ा होने के लिए बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो टीसीएस को, यहाँ के धनबाद के टीसीएस को सेंटर को अपने आप में बदलाव लाना होगा, इस तरीके से तो बिल्कुल भी नहीं चलेगा। ठंड की मौसम रहती तो एक अलग बात था, लेकिन वहाँ पर भी लाइट वाली प्रॉब्लम तो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं की जा सकती है।
और इस इस पे जो है सो टीसीएस को खुद भी संज्ञान लेना चाहिए कि इसे आरआरबी तो अभी एग्जाम करा के निकल जाएगी, फिर नेक्स्ट एसएससी का होगा या अदर और भी एग्जाम होंगे, तो टीसीएस को संज्ञान लेना चाहिए कि उसका सेंटर ऐसा हो कि उसका कंप्लेन ना जाए, उसका जो छवि बना हुआ है स्टूडेंट के बीच।
आ... हम्म। बिल्कुल। हम्म।
आज Group D का एग्जाम दूसरी एजेंसी ले रही थी, लड़के खुद आके आगे बोले कि नहीं टीसीएस को दिया जाए और टीसीएस से करवाया जाए, तो टीसीएस को भी सोचना चाहिए कि उसका सेंटर जिस तरह अदर जगह है उसी तरह यहाँ भी होना चाहिए,
हम्म। जी। हम्म। मतलब इस क्रेडिबिलिटी को बरकरार रखा जाना चाहिए।
रखा जाना चाहिए।
बिल्कुल। तो ये एक बहुत ही बड़ा सवाल है कि आखिर सबसे बड़ा सवाल ये है कि जो जनरेटर नहीं चालू किया जा रहा, ये आखिर क्यों नहीं चालू किया जा रहा? जब तक जब इससे पहले जितनी परीक्षाएं होती है सभी परीक्षाओं में जनरेटर को चालू किया जाता है। तो ये था स्टूडेंट का आरोप, और ये आरोप ही नहीं बल्कि बहुत ही ज़्यादा गंभीर आरोप है आरआरबी के ऊपर भी और मतलब कि जैसे कि टीसीएस के ऊपर भी। दोनों को इस पर गंभीरता से विचार करना चाहिए और कहीं ना कहीं स्टूडेंट के प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बिल्कुल निकाला जाना चाहिए। कल देखते हैं स्टूडेंट्स को किन प्रकार का परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कल भी हम लोग स्टूडेंट के साथ मिलकर के आपको तीनों शिफ्ट का रिव्यू और स्टूडेंट की परेशानियों को दिखाएंगे। तो हमारा ये कवरेज आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अच्छा लगा हो लाइक और शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।